नमस्कार आकाशवाणी से प्रस्तुत है समाचार संध्या। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन कल दूसरी भारत ऑस्ट्रेलिया वर्चुअल शिखर बैठक करेंगे। एन बीरेन सिंह लगातार दूसरी बार मणिपुर के मुख्यमंत्री होंगे। उत्तराखंड में सरकार गठन की प्रक्रिया जारी, भारतीय जनता पार्टी विधायक दल की कल देहरादून में बैठक। पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में प्रधानमंत्री इमरान खान के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा के लिए अध्यक्ष ने शुक्रवार को सत्र बुलाया। बंगाल की खाड़ी और दक्षिण अंडमान सागर के ऊपर बने कम दबाव के क्षेत्र के और गहराने तथा चक्रवाती तूफान में बदलने की आशंका। और ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन चैंपियनशिप के पुरुष सिंगल्स फाइनल में आज लक्ष्य सेन और डेनमार्क के विक्टर एक्सेलसन के बीच मुकाबला। समाचार संध्या में मनीषा सक्सेना के साथ मनीषा खन्ना के साथ मैं मुकेश कुमार। कोविड से सुरक्षित रहने के लिए आपसे अपील है कि कृपया इन सरल उपायों का पालन अवश्य करें। पूर्ण टीकाकरण कराएं, मास्क पहनें, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, हाथ और चेहरा साफ रखें। और अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन कल दूसरी भारत ऑस्ट्रेलिया वर्चुअल शिखर बैठक में भाग लेंगे। विदेश मंत्रालय के बयान के अनुसार ये शिखर बैठक 4 जून 2020 को आयोजित ऐतिहासिक पहली वर्चुअल शिखर बैठक के बाद हो रही है। पहली शिखर बैठक में दोनों देशों ने अपने द्विपक्षीय संबंधों का दर्जा बढ़ाकर व्यापक सामरिक भागीदारी कर दिया था। इस वर्चुअल शिखर बैठक में दोनों नेता व्यापक सामरिक भागीदारी के अंतर्गत की गई विभिन्न पहल पर हुई प्रगति का जायजा लेंगे। ये शिखर बैठक भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच विभिन्न क्षेत्रों में नई पहल और अधिक सहयोग में आगे बढ़ने का मार्ग प्रशस्त करेंगे। आशा है कि दोनों देशों के नेता व्यापार, महत्वपूर्ण खनन, प्रवासन और अन्य क्षेत्रों के अलावा मोबिलिटी और शिक्षा के क्षेत्र में अधिक प्रतिबद्धता व्यक्त करेंगे। ये भी आशा है कि दोनों नेता क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर विचारों का आदान प्रदान करेंगे। ये शिखर बैठक इसे उजागर करती है कि दोनों देश क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों में अपने द्विपक्षीय संबंधों और निकट सहयोग को महत्व देते हैं। भारत ऑस्ट्रेलिया व्यापक सामरिक भागीदारी ने आगे बढ़ने की गति बनाए रखी है। दोनों देश कोविड महामारी के बावजूद विज्ञान और प्रौद्योगिकी, रक्षा, साइबर सुरक्षा, महत्वपूर्ण और सामरिक सामग्री, जल संसाधन प्रबंधन समेत सार्वजनिक प्रशासन और शासन के क्षेत्र में सहयोग जारी रखे हुए हैं।
श्री एन बीरेन सिंह लगातार दूसरी बार मणिपुर के मुख्यमंत्री होंगे। भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय पर्यवेक्षकों ने आज इम्फाल में इसकी घोषणा की। राज्य पार्टी मुख्यालय में भाजपा विधायकों की बैठक के बाद केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन ने बताया कि नवनिर्वाचित विधायकों ने सर्वसम्मति से एन बीरेन सिंह को विधायक दल का नेता चुना। उन्होंने आशा व्यक्त की कि ये निर्णय मणिपुर में राजनीतिक स्थिरता और सुशासन सुनिश्चित करने में मददगार साबित होगा।
It's a good decision taken unanimously by everybody and it will ensure that the Manipur has a very good, stable and responsible government which will build further because centre today under the leadership of Prime Minister Modi gives special attention to the northeast states and therefore I think this decision will go a long way in providing Manipur stability and a good governance together with all the MLAs who have won because the people of Manipur have been so good in trusting and also giving the support by electing with majority BJP government.
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने उत्तराखंड में सरकार गठन के मुद्दे पर आज नई दिल्ली में अपने आवास पर बैठक में कार्यवाहक मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और भारतीय जनता पार्टी अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा के साथ चर्चा की। बैठक में पार्टी नेता मदन कौशिक, रमेश पोखरियाल निशंक और सतपाल महाराज भी उपस्थित रहे। बाद में श्री धामी ने बताया कि उत्तराखंड में सरकार गठन की प्रक्रिया जारी है और पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व विधायक दल के नेता के बारे में निर्णय लेगा। श्री धामी ने यह भी बताया कि पार्टी विधायक दल की बैठक कल शाम देहरादून में होगी। हाल में संपन्न विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को सत्तर में से सैंतालीस सीटों पर जीत मिली है। कांग्रेस उन्नीस सीटों पर, जबकि बहुजन समाज पार्टी और निर्दलीय दो दो सीट पर विजयी हुए हैं।
गोवा प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष सदानंद शेठ तनवड़े ने कहा है कि पार्टी कल राज्यपाल पीएस श्रीधरन पिल्लई से मुलाकात कर राज्य में अगली सरकार बनाने का दावा पेश करेगी। उन्होंने बताया कि इससे पहले विधायक दल की बैठक होगी। इसमें पार्टी विधायक दल के नेता का चुनाव किया जाएगा। श्री तनवड़े ने बताया कि शपथ ग्रहण समारोह की तारीख राज्यपाल से मिलने के बाद तय की जाएगी। गोवा विधानसभा में कुल 40 सदस्य हैं। उन्होंने बताया कि बुधवार और शुक्रवार के बीच शपथ ग्रहण समारोह होगा। भाजपा के 20 विधायक हैं, जबकि उसे तीन निर्दलीय और महाराष्ट्रवादी गोमांतक पार्टी के दो विधायकों का समर्थन प्राप्त है।
केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने एथेनॉल, मिथेनॉल, जैव डीजल, इलेक्ट्रिक, हरित हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन बताते हुए कहा है कि भारत को ऊर्जा आयातक की बजाय ऊर्जा निर्यातक बनना चाहिए। मुंबई में आज भारतीय चीनी और एथेनॉल सम्मेलन 2022 को संबोधित करते हुए उन्होंने ये बात कही। चीनी मंडी समाचार और सूचना पोर्टल द्वारा चीनी और सहयोगी उद्योगों के लिए इस सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है। इसमें उद्योग से जुड़े घरेलू और वैश्विक अग्रणी विशेषज्ञ देश और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चीनी के व्यापार में मुख्य चुनौतियों और जोखिम से निपटने संबंधी कार्यनीतियों पर चर्चा करेंगे।
इसके अतिरिक्त भारत में अधिक नवोन्मेषी सतत चीनी और एथेनॉल क्षेत्र बनाने पर भी बातचीत की जाएगी। श्री गडकरी ने कहा कि किसानों को गरीबी से निकालने के लिए अन्नदाता के बजाय ऊर्जादाता बनाना चाहिए। श्री गडकरी ने कहा कि ऊर्जा और विद्युत क्षेत्र की दिशा में कृषि का विविधीकरण समय की जरूरत है। उन्होंने कहा कि सरकार विमानन क्षेत्र में एथेनॉल का इस्तेमाल करने पर गंभीरता से विचार कर रही है। श्री गडकरी ने कहा कि इस समय गन्ने का उत्पादन बढ़ा है, लेकिन ये स्थिति आने वाले वर्षों में नहीं रहेगी, इसलिए चीनी को एथेनॉल में बदलने का काम तेज गति से किया जाना चाहिए।
मेरा सबसे पहले अनुरोध शुगर फैक्ट्रीज वाले जो है जिनको इथेनॉल मैन्युफैक्चरिंग करते हैं उनसे मेरा अनुरोध है कि वो अपने कारखाने पर और अपने एरिया में इथेनॉल के पंप तुरंत खोलें और इथेनॉल के पंप खोलने के बाद अगर वो स्कूटर, ऑटो रिक्शा और कार 100 परसेंट इथेनॉल पर चालू होगी तो एक बहुत बड़े प्रमाण में इथेनॉल पेट्रोल के अल्टरनेटिव के रूप में सेल होगा और जिसके कारण आपको काफी फायदा भी होगा, पॉल्यूशन भी कम होगा, हमारा इम्पोर्ट भी कम होगा और गांव के लोगों को रोजगार भी निर्माण होगा।
केंद्रीय कोयला और खनन मंत्री प्रहलाद जोशी ने कहा है कि पिछले कुछ वर्षों के दौरान भारत के कुल खनन क्षेत्र में काफी वृद्धि हुई है। उन्होंने कहा कि यह क्षेत्र प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से देश भर में एक करोड़ बीस लाख लोगों को रोजगार के अवसर प्रदान कर रहा है। आज वर्चुअल माध्यम से छत्तीसवीं अंतर्राष्ट्रीय भूवैज्ञानिक कांग्रेस के उद्घाटन सत्र को संबोधित करते हुए श्री जोशी ने कहा कि वर्तमान सरकार के कार्यकाल में खनिज अन्वेषण की गति कई गुना बढ़ी है। उन्होंने खनन क्षेत्र में हाल में किए गए सुधारों का उल्लेख करते हुए भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई द्वारा किए गए उल्लेखनीय कदमों की सराहना की। छत्तीसवीं अंतर्राष्ट्रीय भूवैज्ञानिक कांग्रेस का महत्व बताते हुए श्री जोशी ने कहा कि भारत इस तीन दिवसीय कार्यक्रम की मेजबानी अट्ठावन वर्षों के बाद कर रहा है। उनका कहना था कि ये आयोजन सतत विकास के क्षेत्र में अधिक प्रभावी उपकरण तैयार करने के लिए दुनिया भर के भूवैज्ञानिकों के लिए सही मंच प्रदान करेगा। ये समाचार हमारी website news on A I R dot com slash Hindi और हमारे mobile app news on A I R पर भी उपलब्ध है। समाचार संध्या में आपका फिर स्वागत है।
राष्ट्रव्यापी कोविड टीकाकरण अभियान के अंतर्गत अब तक एक सौ इक्यासी करोड़ इक्कीस लाख से अधिक टीके लगाए गए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि कल पंद्रह लाख चौंतीस हजार से अधिक टीके लगाए गए। कल एक हजार सात सौ लोग संक्रमित हुए। इस समय देश में छब्बीस हजार से अधिक रोगियों का उपचार चल रहा है। कल तीन हजार से अधिक मरीज स्वस्थ हुए। स्वस्थ होने की दर अट्ठानबे दशमलव सात चार प्रतिशत है।
सूचना और प्रसारण सचिव अपूर्व चंद्रा ने आज दुबई में एमबीसी स्टूडियो को देखा। अरब क्षेत्र में ये विशाल टेलीविजन नेटवर्क में से एक है। एमबीसी स्टूडियो को देखने का उनका उद्देश्य श्रेष्ठ प्रक्रियाओं पर चर्चा करना तथा भारतीय और एमबीसी नेटवर्क के बीच सहयोग विकसित करना है। सूचना और प्रसारण सचिव ने 18 मार्च को दुबई एक्सपो के भारतीय मंडप में मीडिया और मनोरंजन सप्ताह का बॉलीवुड अभिनेता आर माधवन की उपस्थिति में उद्घाटन किया था।
राष्ट्रीय महिला आयोग ने राजस्थान के धौलपुर जिले में एक 26 वर्ष की महिला के साथ बंदूक की नोक पर कथित सामूहिक दुष्कर्म के मामले का संज्ञान लिया है। आयोग की अध्यक्ष रेखा शर्मा ने राजस्थान के पुलिस महानिदेशक को पत्र लिखकर आरोपियों के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज करने को कहा है। आयोग ने इस मामले की समयबद्ध जांच, पीड़िता को सुरक्षा देने और सात दिन में कार्रवाई रिपोर्ट पेश करने की मांग की है।
नीति आयोग का महिला उद्यमशीलता मंच अपने पांचवें विमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड्स के अंतर्गत कल पिचहत्तर महिलाओं को पुरस्कृत करेगा। आयोग के अनुसार भारत की आजादी के पिचहत्तरवें वर्ष के आयोजन के सिलसिले में आजादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत इन महिलाओं को सशक्त और समृद्ध भारत से संबंधित उपलब्धियों में योगदान के लिए पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे। आयोग ने बताया है कि ये पुरस्कार पुदुचेरी के की पूर्व उपराज्यपाल किरण बेदी, संयुक्त राष्ट्र की पूर्व सहायक महासचिव लक्ष्मी पुरी, भारतीय स्टेट बैंक की पूर्व अध्यक्ष अरुंधति भट्टाचार्य और अन्य प्रमुख महिलाओं को प्रदान किया जाएगा। नीति आयोग के मुख्य कार्यकारी अधिकारी अमिताभ कांत और वरिष्ठ अधिकारी तथा गायक कैलाश खेर इस अवसर पर उपस्थित रहेंगे। विमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड प्रतिवर्ष भारत की प्रमुख महिलाओं के उल्लेखनीय योगदान के लिए प्रदान किए जाते हैं। आगे बढ़ने से पहले मुख्य समाचारों पर एक नजर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन कल दूसरी भारत ऑस्ट्रेलिया वर्चुअल शिखर बैठक करेंगे। एन बीरेन सिंह लगातार दूसरी बार मणिपुर के मुख्यमंत्री होंगे। उत्तराखंड में सरकार गठन की प्रक्रिया जारी, भारतीय जनता पार्टी विधायक दल की कल देहरादून में बैठक। पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में प्रधानमंत्री इमरान खान के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा के लिए अध्यक्ष ने शुक्रवार को सत्र बुलाया। बंगाल की खाड़ी और दक्षिण अंडमान सागर के ऊपर बने कम दबाव के क्षेत्र के और गहराने तथा चक्रवाती तूफान में बदलने की आशंका। और all India England open badminton championship के पुरुष सिंगल्स फाइनल में आज लक्ष्य सेन और डेनमार्क के विक्टर एक्सेलसन के बीच मुकाबला।
पाकिस्तान की नेशनल असेंबली के अध्यक्ष असद कैसर ने प्रधानमंत्री इमरान खान के खिलाफ विपक्ष के अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा के लिए अगले शुक्रवार को निचले सदन का सत्र बुलाया है। नेशनल असेंबली सचिवालय ने आज इस बारे में अधिसूचना जारी की। संयुक्त विपक्ष द्वारा संविधान के अनुच्छेद चौवन के अंतर्गत प्रधानमंत्री के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव का 8 मार्च को नोटिस दिए जाने के बाद नेशनल असेंबली के निचले सदन का सत्र बुलाया गया है।
यूक्रेन के अधिकारियों के अनुसार रूस की सेना ने एक आर्ट स्कूल को निशाना बनाया है। बंदरगाह शहर मारियुपोल के इस स्कूल में 400 लोगों ने शरण ले रखी थी। स्कूल की इमारत ध्वस्त हो गई है। अधिकारियों के अनुसार बुधवार को रूसी सेनाओं ने मारियोपोल में एक थिएटर पर बम बरसाए थे। इस थिएटर में भी नागरिक शरण लिए हुए थे। इस बीच रूस की सेना ने बताया है कि उसने यूक्रेन के सैनिक ठिकानों पर हाइपरसोनिक और क्रूज मिसाइलों से और हमले किए हैं। रूस के रक्षा मंत्रालय प्रवक्ता मेजर जनरल इगोर कोनाशेंकोव ने बताया कि यूक्रेन के ईंधन डिपो पर किंजल हाइपरसोनिक मिसाइल दागी गई। कल इस युद्ध में पहली बार इस मिसाइल से यूक्रेन के एक डिपो में रखा गया गोला बारूद बर्बाद कर दिया गया था। संयुक्त राष्ट्र के अनुसार लड़ाई की शुरुआत से अब तक आठ सौ सैंतालीस नागरिकों के मारे जाने की पुष्टि हुई है, जबकि 33 लाख लोग यूक्रेन से पलायन कर गए हैं।
यमन के हौसी विद्रोहियों ने आज तड़के सऊदी अरब पर ड्रोन और मिसाइल से हमले किए। हमले में प्राकृतिक गैस और समुद्री जल शोधन संयंत्रों सहित प्रमुख प्रतिष्ठानों को निशाना बनाया गया। सऊदी अरब के नेतृत्व वाले सैन्य गठबंधन ने कहा है कि हौसी हवाई हमलों में देश के दक्षिण पश्चिम में एक ऊर्जा केंद्र, यानबू के लाल सागर बंदरगाह में सऊदी अरब की तेल कंपनी अरामको और तरल गैस संयंत्र सहित कई प्रतिष्ठानों को निशाना बनाया गया। लाल सागर तट पर अल शकीक में एक समुद्री जलशोधन केंद्र को भी निशाना बनाया गया। सऊदी अरब के सरकारी मीडिया के अनुसार किसी के मारे जाने की खबर नहीं है और तेल की आपूर्ति पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा है।
अमेरिका और बांग्लादेश के बीच रविवार को ढाका में आठवीं साझेदारी वार्ता हुई। बांग्लादेश के विदेश सचिव मसूद बिन मोमेन और अमेरिका के राजनीतिक मामलों की अवर सचिव विक्टोरिया नुलैंड ने साझेदारी वार्ता के दौरान राजनीतिक, आर्थिक और सुरक्षा डोमेन से जुड़े कई मुद्दों पर चर्चा की। बांग्लादेश और अमेरिका ने व्यापार, निवेश और संभावित सहयोग बढ़ाने के तरीकों और साधनों पर चर्चा की। दोनों देशों ने हिंद प्रशांत रणनीति पर भी विचारों का आदान प्रदान किया।
बर्मिंघम में All England Open badminton tournament में पुरुष सिंगल्स के फाइनल में आज भारत के लक्ष्य सेन का मुकाबला डेनमार्क के विक्टर एक्सेलसन से होगा। लक्ष्य सेन ने सेमीफाइनल में मलेशिया के मौजूदा चैंपियन ली जी जिया को हराकर फाइनल में जगह बनाई। 21 साल बाद किसी भारतीय ने इस प्रतिष्ठित टूर्नामेंट के पुरुष वर्ग के फाइनल में स्थान बनाया है। खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने All England Open badminton championship के फाइनल में प्रवेश करने पर लक्ष्य सेन को बधाई दी है।
इससे पहले प्रकाश नाथ ने उन्नीस प्रकाश पादुकोण ने 1980 और 1981 और पुलेला गोपीचंद ने 2001 में ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन चैंपियनशिप के फाइनल में जगह बनाई थी। 1980 में प्रकाश पादुकोण और 2001 में पुलेला गोपीचंद बैडमिंटन के इस प्रतिष्ठित टूर्नामेंट का खिताब जीत चुके हैं।
दक्षिण पूर्वी बंगाल की खाड़ी और दक्षिण अंडमान सागर में बना कम दबाव का क्षेत्र उत्तर और अंडमान निकोबार द्वीप समूह की ओर बढ़ रहा है। अगले 24 घंटे में इसके चक्रवात में बदलने की आशंका है। मौसम विभाग के महानिदेशक मृत्युंजय महापात्रा ने आकाशवाणी को बताया कि अगले एक दो दिन अंडमान निकोबार के आसपास आंधी तूफान और बारिश की संभावना है।
आज सुबह एक depression south east Bay of Bengal और इसके आसपास साउथ अंडमान सी में केंद्रीभूत है और ये धीरे धीरे नॉर्थ की तरफ गति कर रहा है। हमारा उम्मीद है कि कल सुबह तक ये डीप डिप्रेशन में परिणत होगा और इसके बाद अगले बारह घंटे में ये एक साइक्लोन स्टॉर्म में परिणत हो सकता है। इसका मूवमेंट अंडमान निकोबार आइलैंड की राइट साइड साउथ से नॉर्थ की दिशा पे होगा और ये म्यांमार कोस्ट की तरफ बढ़ेगा। इसके प्रभाव में पास्ट फोर्टी एट आवर्स में निकोबार आइलैंड्स में हैवी रेनफॉल रिकॉर्ड हुआ है और अंडमान आइलैंड्स में भी light to moderate rainfall record हुआ है और अगले चौबीस घंटे तक यानी आज और कल अंडमान निकोबार आइलैंड्स में सभी जगह पर बारिश रहेगा। तो अंडमान निकोबार आइलैंड्स के लिए विशेष खतरा यही है कि heavy to very heavy rainfall हो सकता है और wind speed fifty five to sixty five west में सेवेंटी फाइव पर विंड स्पीड हो सकता है आज और कल। जो मछुआरे भाई हैं उनको हम अभी सतर्क सूचना जारी किए हैं कि वो समुद्र के अंदर न जाए।
अब एक नजर कल कुछ अन्य स्थानों पर कल के मौसम पूर्वानुमान पर। सबसे पहले देश के चार महानगरों के मौसम का हाल। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली, मुंबई और कोलकाता में आमतौर पर आसमान साफ रहेगा। चेन्नई में आमतौर पर बादल छाए रहने का अनुमान है। इन महानगरों में न्यूनतम तापमान 22 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम 37 डिग्री सेल्सियस के आसपास रह सकता है। उत्तर भारत में श्रीनगर, जम्मू और मुजफ्फराबाद में कहीं कहीं बादल छाए रह सकते हैं। गिलगित और लेह में आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। इन नगरों में तापमान सात और इकतीस डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का अनुमान है। देश के पूर्वोत्तर हिस्से गुवाहाटी और अगरतला में धुंध छाए रहने के आसार हैं। शिलांग, इम्फाल, आइजोल और कोहिमा में आसमान साफ रहेगा। ईटानगर में सामान्यतः तथा गंगटोक में आंशिक रूप से बादल छाए रहने का अनुमान है। इन नगरों में न्यूनतम तापमान 12 और 36 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की संभावना है। ये समाचार आकाशवाणी से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताजा समाचार जानने के लिए आप हमारे Twitter handle at AIR news Hindi को फॉलो कर सकते हैं।
ये आकाशवाणी है। आजादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत आइए अब सुनते हैं आकाशवाणी की विशेष प्रस्तुति आजादी का सफर।
आजादी का अमृत महोत्सव।
आजादी का सफर आकाशवाणी के साथ एक राष्ट्र का उदय।
भारत का गौरवशाली स्वतंत्रता संग्राम आधुनिक विश्व के अब तक के सबसे बड़े संघर्षों में से एक है। आकाशवाणी समाचार आपके लिए प्रतिदिन इस संग्राम की एक झलक लेकर आता है।
आज की कड़ी में हम गांधीवादी स्वतंत्रता सेनानी दीनबंधु चार्ल्स फ्रीर एंड्रयूज को याद कर रहे हैं, जो 20 मार्च 1904 को भारत आए और दिल्ली के सेंट स्टीफेंस कॉलेज से जुड़ गए। भारत में अपने लंबे प्रवास के दौरान इस ब्रिटिश समाज सुधारक ने भारतीय जनता की सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक समस्याओं को समझा।
उन्होंने महात्मा गांधी, गोपाल कृष्ण गोखले और अन्य प्रमुख भारतीयों के सहयोग से ब्रिटिश शासन के खिलाफ लड़ाई लड़ी। एंड्रयूज के रविंद्रनाथ टैगोर के साथ भी गहरे संबंध थे। टैगोर ने उन्हें कई अवसरों पर शांति निकेतन आमंत्रित किया था।
सुजन माझी रे कौन घाट लगई बतो हरिना।
एंड्रयूज ने महात्मा गांधी के साथ मिलकर अनुबंध व्यवस्था के खिलाफ अफ्रीका में भी काम किया था और वहां के भारतीयों को उनके बुनियादी अधिकार दिलाने में सफलता हासिल की थी। भारतीय उन्हें दीनबंधु यानी गरीबों और शोषितों का मित्र कहते थे। एंड्रयूज एक प्रसिद्ध लेखक भी थे। उन्होंने सैकड़ों लेखों के साथ साथ लगभग एक दर्जन ऐसी रचनाएं रचीं जिनका आम भारतीय के जीवन के साथ मानव जाति की समस्याओं से गहरा संबंध था। एंड्रयूज के बारे में गांधी जी ने एक बार कहा था,
वो इंग्लैंड का एक अच्छा बेटा था और वो भारत का भी बेटा बन गया। मैं उससे बेहतर आदमी या बेहतर ईसाई से नहीं मिला हूं।
गांधी जी और रविंद्रनाथ की मुलाकात एंड्रयूज के माध्यम से ही हुई थी।
एंड्रयूज ने एक ओर पश्चिम में गांधी जी के सिद्धांतों की व्याख्या करने और भारतीय नेताओं तथा ब्रिटिश सरकार के बीच बातचीत की संभावनाएं तलाशने का काम हाथ में लिया। दूसरी ओर वे विश्व भारती की स्थापना में गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर का सहयोग कर रहे थे और उनके साथ भारत तथा विदेशों की यात्रा भी की।
আমাদের শান্তি নিকেতন সে যে সব হতে আপন, আমাদের সব হতে আপন, আমাদের শান্তি নিকেতন।
हम इस महान गांधीवादी को नमन करते हैं।
आर्यभूमि मातृभूमि जन्मभूमि भारत।
हम स्वतंत्रता सेनानी खगपति भोत्रा को भी याद कर रहे हैं, जिनकी मृत्यु 20 मार्च 1943 को हुई थी। ओडिशा के कोरापुट के निवासी खगपति ने अगस्त 1942 में ओडिशा में भारत छोड़ो आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया था। उन्हें ब्रिटिश पुलिस ने हिरासत में ले लिया और नबरंगपुर जेल में रखा।
जेल में अस्वच्छता और चिकित्सा सुविधाओं की कमी के कारण खगपति गंभीर रूप से बीमार पड़ गए। उन्हें पहले 17 फरवरी 1943 को अस्पताल में भर्ती कराया गया था, लेकिन बाद में अन्य राजनीतिक कैदियों के साथ कोरापुट जिला जेल में स्थानांतरित कर दिया गया। खगपति भोतरा की 20 मार्च 1943 को कारावास में हृदय गति रुक जाने से मृत्यु हो गई। इस महान शहीद को हमारा नमन।
आज हम दिल्ली निवासी शहीद सरफराज खान को भी याद कर रहे हैं, जिन्होंने अठारह में भारतीय स्वतंत्रता के पहले युद्ध में भाग लिया था। वो दिल्ली में सेना में शामिल हुए और ब्रिटिश सेना के खिलाफ लड़ाई में सक्रिय रूप से भाग लिया। दिल्ली पर फिर से कब्जा करने के बाद उन्हें ब्रिटिश सैनिकों ने पकड़ लिया और 20 मार्च अठारह को फांसी पर लटका दिया। इस महान शहीद को हमारा नमन।
हम मध्य प्रदेश के सागर जिले के निवासी शहीद गंधर्व सिंह को भी याद कर रहे हैं, जिन्होंने अठारह में भारतीय स्वतंत्रता के पहले युद्ध में भाग लिया था।
उन्होंने सागर क्षेत्र के स्वतंत्रता सेनानियों से हाथ मिलाया और ब्रिटिश सेना से लड़ाई लड़ी। उन्हें एक भिड़ंत के दौरान अंग्रेजों ने पकड़ लिया और 20 मार्च अठारह को फांसी दे दी। हम भारत के इस महान सपूत को नमन करते हैं।
इसके साथ ही आजादी का सफर आकाशवाणी समाचार के साथ श्रृंखला का ये अंक समाप्त हुआ। मिलते हैं कल अगली कड़ी में।
आजादी के आंदोलन के खजाने में ऐसे ढेरों शब्द जिन्होंने बदल दिए इतिहास। तारीख बदलने वाले लफ्जों पर आकाशवाणी समाचार प्रसारित कर रहा है विशेष कार्यक्रम धरोहर हर सोमवार।
आकाशवाणी समाचार सुनते रहें और आजादी के अमृत महोत्सव में हमारे साथ शामिल हों।
आजादी के 75 वर्षों का पर्व अमृत महोत्सव के पावन अवसर पर आकाशवाणी समाचार लेकर आया है अमृत महोत्सव क्विज। आप भी इस क्विज का हिस्सा बन सकते हैं। हमारे समाचार बुलेटिनों में पूछे गए स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़े प्रश्नों का जवाब देकर। आपसे ये सवाल प्रत्येक सोमवार और मंगलवार को सुबह आठ बजे प्रसारित होने वाले बुलेटिन समाचार प्रभात में पूछे जाएंगे। श्रोता email Amrit Mahotsav quiz at Prasar Bharati dot G O V dot in पर अपने जवाब भेज सकते हैं। आप अपने जवाब व्हाट्सएप नंबर आठ आठ दो छह पाँच चार छह दो छह दो पर भी भेज सकते हैं। विजेता का चुनाव सही जवाबों में से लकी ड्रॉ के माध्यम से होगा और इसकी घोषणा अगले दिन इसी बुलेटिन में की जाएगी। विजेता को प्रमाण पत्र के साथ एक उपहार भी दिया जाएगा। साथ ही विजेता का नाम हमारे ट्विटर हैंडल पर भी फ्लैश होगा। तो आइए मनाएं आजादी के 75 वर्षों का पर्व अमृत महोत्सव आकाशवाणी समाचार के साथ।
अब कुछ और खबरें। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने कहा कि प्रशासन का लक्ष्य प्रदेश को आतंक और भ्रष्टाचार से मुक्त एक विकसित समाज बनाना है। उपराज्यपाल ने आज उधमपुर जिले के सहायक प्रशिक्षण केंद्र में सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ के 636 नए जवानों की पासिंग आउट परेड में सुरक्षा बलों की भूमिका की सराहना की। घुसपैठ के प्रयास और सीमा पार से हथियारों और नशीले पदार्थों की तस्करी जैसे प्रयास नाकाम करने के लिए उन्होंने सुरक्षाकर्मियों की प्रशंसा की। उपराज्यपाल ने कहा कि जम्मू कश्मीर की संस्कृति विविधतापूर्ण है, जो हमारी ताकत है। इसके बल पर हमने चुनौतियों का सफलतापूर्वक सामना किया है और हमारे सुरक्षा बल सतर्क हैं। उपराज्यपाल ने यह भी कहा कि सुरक्षा बलों ने राष्ट्र विरोधी तत्वों को विफल करके एक नए जम्मू कश्मीर के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। उपराज्यपाल ने परेड का निरीक्षण किया और मार्च पास्ट की सलामी ली।
सीमा सड़क संगठन ने लद्दाख और जम्मू कश्मीर के बीच सामरिक महत्व के जोजिला दर्रे को केवल तिहत्तर दिन बाद फिर से खोलकर रिकॉर्ड बनाया है। सामान्यतः प्रतिवर्ष ये दर्रा भारी बर्फबारी के कारण 135 से अधिक दिन तक बंद रहता था। सर्दियों में भी सीमा सड़क संगठन ने विपरीत परिस्थितियों के बावजूद बर्फ हटाने का काम लगातार जारी रखा, जिससे इस दर्रे को 5 जनवरी तक खुला रखना संभव हो सका था। संगठन ने प्रोजेक्ट बीकन और प्रोजेक्ट विनायक के अंतर्गत इस वर्ष बर्फ को दोबारा हटाने का काम 15 फरवरी से ही शुरू कर दिया था।
आज विश्व गौरैया दिवस है। इस पक्षी के संरक्षण और इनके बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए प्रतिवर्ष 20 मार्च को गौरैया दिवस मनाया जाता है। गौरैया की संख्या में तेजी से कमी को देखते हुए इसका महत्व और बढ़ जाता है। कीटनाशकों के बढ़ते उपयोग, भवन निर्माण शैली में बदलाव और घरों से बगीचे समाप्त हो जाने के कारण पिछले कुछ वर्षों में गौरैया की संख्या तेजी से घटी है। इसके अलावा मोबाइल और टीवी टॉवर से होने वाला विकिरण भी इनकी संख्या घटने का मुख्य कारण है। विश्व प्रसन्नता सूचकांक में 146 देशों की सूची में भारत 136वें स्थान पर है। फिनलैंड लगातार पांचवें वर्ष सबसे खुशहाल देश बना हुआ है। अफगानिस्तान सबसे निचले पायदान पर है। सूची में शीर्ष पांच देश यूरोप से हैं। इस सूची में अमेरिका सोलहवें स्थान पर है। इस रिपोर्ट में डेनमार्क दूसरे, आइसलैंड तीसरे, स्विट्जरलैंड चौथे और नीदरलैंड्स पांचवें स्थान पर है। लग्जमबर्ग, नॉर्वे, इजराइल और न्यूजीलैंड शीर्ष दस देशों में शामिल हैं। इस रिपोर्ट में कोविड काल में सकारात्मक और नकारात्मक भावनाओं पर विशेष ध्यान दिया गया है ताकि ये पता लग सके कि कोविड ने जीवन के विभिन्न पहलुओं को कितना बदल दिया है।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन कल दूसरी भारत ऑस्ट्रेलिया वर्चुअल शिखर बैठक करेंगे। एन बीरेन सिंह लगातार दूसरी बार मणिपुर के मुख्यमंत्री होंगे। उत्तराखंड में सरकार गठन की प्रक्रिया जारी, भारतीय जनता पार्टी विधायक दल की कल देहरादून में बैठक। पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में प्रधानमंत्री इमरान खान के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा के लिए अध्यक्ष ने शुक्रवार को सत्र बुलाया है। बंगाल की खाड़ी और दक्षिण अंडमान सागर के ऊपर बना कम दबाव का क्षेत्र के और गहराने तथा चक्रवाती तूफान में बदलने की आशंका। और All England Open badminton championship के पुरुष सिंगल्स फाइनल में आज लक्ष्य सेन और डेनमार्क के विक्टर एक्सलसेन के बीच मुकाबला। इसके साथ ही समाचार संध्या का ये अंक समाप्त हुआ। नमस्कार।